Hello guys, welcome once again to our platform that is CAREER WAVE। और हमने देखा बहुत सारे कमेंट्स एंड डाउट्स आए हैं कि सर कब आ रही वैकेंसी, कब आ रही वैकेंसी, कॉमन कैडर कब आ रहा है, एटीसी कब आ रहा है। तो यही सब क्लियर करने के लिए हमने एक छोटा सेशन रखा है and this session will be very beneficial for you, so stay connected through the end of this video. सारी डिटेल, सारी जानकारी आपको मिल जाएगी अगर आप इस सेशन में पूरा टाइम थोड़ा सा दे पाएंगे। छोटा सा सेशन है तो ध्यान रखिए। पहली चीज तो यह है कि अगर आप AAI रिक्रूटमेंट डैशबोर्ड खोलेंगे उनके वेबसाइट पर जाकर के, तो आप पाएंगे कि पीछे कितने प्रोसेसेस चल रहे हैं। दैट मीन्स कि आप बिहेवियर देख सकते हैं एक, एक अथॉरिटी का कि रिक्रूटमेंट प्रोसेस का बिहेवियर क्या चल रहा है। एंड इन डूइंग सो आपको एक रियलाइजेशन होगा कि कैसे काम करता है और किस तरीके से आगे प्रोसेस होंगे। जैसे फॉर एग्जांपल अभी आप देखिए तो लास्ट अपडेट आपको दिख रहा है जो एचआर वाले पोस्ट आए थे दिसंबर में, उसका लास्ट अपडेट देखो तेईस सात यानी कि दो दिन पहले का है। वहीं अगर आप देखेंगे बारह सात को आपको देखेंगे जो गेट के थ्रू रिक्रूटमेंट था उसका डीवी के लिए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। तो ध्यान रखें कि एक टाइम पे एक ही का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, आप जानते हो। तो ऐसे करके आप देखोगे कि आपके पास में पिछले कॉमन कैडर के समय से ही लेके करीब सात आठ वैकेंसीज देखने को मिली थी, जिसमें कॉमन कैडर में भी कई सारे पोस्ट थे, कॉमन कैडर के साथ भी कई सारे पोस्ट थे, है ना, सीनियर असिस्टेंट था, ऑफिस असिस्टेंट था। तो ये सारे पोस्ट के रिक्रूटमेंट अभी तक पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं हो पाए हैं। इवन एटीसी का अभी तक ऑफर लेटर तक नहीं रिलीज हो पाया है, जो कि एक्सपेक्टेड है मिड अगस्त के आसपास। काफी लोगों का डाउट था कि कब होगा कब होगा, परेशान थे। हाँ, पुलिस वेरिफिकेशन कुछ लोगों के आए हैं जो कि अभी चल रहे हैं, तो आप उसको जरूर चेक कर लीजिएगा अपने आसपास में कि क्या पुलिस वेरिफिकेशन आपकी रिलीज हुई है या नहीं। अपना मेल जरूर चेक करते रहिएगा। जैसा कि आप जानते हैं कि इन वेबसाइट्स को देख करके एक तो आइडिया लग जाता है कि लगभग लगभग सारी या तो डीवी कुछ के हो गए हैं या तो ऑन गोइंग है। तो अगर हम लास्ट वाला देखें जिसका अभी अभी आया है दो दिन पहले, तो इनके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए क्या हुआ, अपडेट हुआ है, एक आया है, रिलीज हुआ है, और जो कि बता रहा है कि आपको फला लिंक पे जाके अपडेट कर देना। तो मान लीजिए अगर ये अभी अपडेट हो जाता है, दैट इज कि अभी आज हमारे पास में पच्चीस तारीख है, पच्चीस जुलाई है, तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अगले डेढ़ महीने में इनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा। अगले डेढ़ महीने में अगर वेरिफिकेशन हो जाता है, इसका मतलब हमारे पास में अगस्त के बाद यानी सितंबर के आसपास में वैकेंसी पूरी जाती है। मिड अगस्त के आसपास एटीसी भी ज्वाइन हो जाएगा और उसी के आसपास में इनकी इस वाले की जो गेट के थ्रू था उसका ऑफर लेटर शायद आ जाए। तो हम मान के चलें कि मिड सितंबर या सितंबर एंड तक ये जो प्रोसेसेस हैं लगभग कंप्लीशन के चांसेस हैं। और तब तक अगर मान लीजिए आपकी नोटिफिकेशन रिलीज होनी होगी जो कि कॉमन कैडर की, तो आपको नजर में आने लग जाएगी। जहां तक एटीसी का सवाल है या ट्रैफिक कंट्रोलर का, उसका एक्सपेक्टेड जो डेट है वो है मिड अक्टूबर। ये हमने आपको शुरुआत बता रखा है, कोई बीच में बात नहीं है। तो बीच बीच में डिस्परेट नहीं होना है, परेशान नहीं होना है। मतलब ये है एक गहरी, एक बेहतरीन चांसेस हैं या विश्वसनीय चांसेस हैं कि मिड अक्टूबर तक आपको हो सकता है नोटिफिकेशन के बारे में अपडेट मिलना शुरू हो जाए। क्योंकि इस टाइम पे आप देखोगे तो throughout the website, throughout the YouTube आपको सन्नाटा दिख रहा होगा, कोर्सेज लॉन्च होते हुए दिखाई दे रहे होंगे, लेकिन वैकेंसी कब आ रही होगी इसके बारे में कोई अपडेट आपको दिख नहीं रही होगी।
तो परेशान ना होइए, इस वेबसाइट पे जाइए, थोड़ा समय दीजिए, 10-15 मिनट अपना निकाल करके दे देंगे तो आप एक बेहतर जगह पे होंगे, पोजीशन पे होंगे कि आप खुद को जस्टिफाई कर पाएंगे, yes this is the process how it is being done, कैसे होता है ये भी आप समझ पाएंगे। अगर आपको थोड़ी सी परेशानी हो रही है, आप बहुत ज्यादा टेक्निकलिटी से बचना चाहते हैं, तो इसको खोलिएगा माइक्रोसॉफ्ट एज पे और साइड कॉर्नर पे आपको दिखेगा को पायलट। को पायलट क्लिक करिएगा और वहां पे दिख जाएगा analyse the vacancy pattern of this website, और चाहे तो आप उसमें उस रिक्रूटमेंट का नाम भी डाल दीजिए। सो, अगर AAI इतना यूजफुल है तो उसको यूज क्यों नहीं करते आप? जब आप यूज करेंगे तो थोड़ा डेटा ऊपर नीचे दिखाएगा, एरर्स होते हैं AAI में भी, लेकिन आपको एक जनरल पर्सपेक्टिव मिल जाएगा कि किस तरीके से आपको एनालाइज करना है, कब कब क्या क्या हुआ है फला वाले वैकेंसी को। कोई एक रिक्रूटमेंट आप पकड़ लीजिए और इस रिक्रूटमेंट को आप उसमें सर्च कर लीजिए, गो थ्रू करके आपको बता देगा कब कब क्या क्या हुआ है, एक टाइमलाइन आपको दे देगा। तो आप क्या कर सकते हो, पिछले 3-4 वैकेंसीज जो एटीसीज के थे उनको एनालाइज कर लो। आप चाहो तो पिछले कॉमन कैडर वाले को थोड़ा सा एनालाइज कर लो, क्या पैटर्न रहा, क्या चीजें रही, कैसे रहा। तो एक जनरल आइडिया आपको मिल जाएगा, जिससे कुछ अगर हो ना हो आपको संतुष्टि जरूर मिल जाएगी, आपको एक भरोसा जरूर मिल जाएगा कि हाँ ये पैटर्न है, इस तरीके से हमको लगे रहना है। अदरवाइज आप दूसरों के चक्कर पड़ोगे तो होगा क्या, होगा ये कि आप अभी डेस्परेशन में आकर के छोड़ दोगे कि हम नहीं करेंगे, ये है वो है, और होगा क्या कि जब नोटिफिकेशन आएगी आपके पास बहुत कम समय रहेगा और उतने कम समय में आप शायद फिर प्रिपेयर ना हो पाओ। This is the right time to start your education, यानी अभी ये समय है जब आप शुरू कर सकते हो, है ना, कहीं से भी, सेल्फ स्टडी से, कोर्सेज से। और कोर्सेज ध्यान रखिए, CAREER WAVE के अलावा हमने हमको तो कहीं नहीं दिखा, हमने सर्च किया काफी, लेकिन कहीं दिखा नहीं कि कोर्सेज का कोई बच्चा क्वालिफाई हुआ हो। अपने अगर देखोगे तो लगभग लगभग 70% बच्चे तो अपने से ही निकल रहे हैं। तो कोशिश करिए मजबूती से चुनाव करिए, क्योंकि उस टाइम पे आप चुनाव करेंगे तो डेस्परेशन में शायद कहीं इधर उधर फैसले ले लें। अभी एक समय है, सही समय है, तो कोशिश करिए कि उसके लिए प्रयास करिए। अब अगली बात आती है ट्रैफिक कंट्रोल के बाद में कि कॉमन कैडर का क्या असर। कॉमन कैडर की बात वही है जो हमने शुरुआत में आपको बताई थी कि जैसे अब ये प्रोसेस को देख करके ऐसा प्रतीत होता है, ऐसा लगता है कि थोड़ा सा हो सकता है एटीसी पहले और कॉमन कैडर बाद में दिखे, लेकिन उसके लिए नहीं कि छोड़ देना है। देखो आता तो नॉन टेक ही है, एटीसी में भी नॉन टेक आता है, नॉन टेक्निकल पार्ट आपको पढ़ना ही पढ़ना है, तो क्यों ना उसके लिए थोड़ा थोड़ा करके आप प्रिपरेशन करते रहें। और हमारे पास बहुत सारी इंक्वायरीज हैं, हम चाहते तो मार्च में ही लॉन्च कर चुके होते बैच, और बीच बीच में कई सारे बच्चे परेशान हो जाते हैं एकदम कि सर क्यों नहीं स्टार्ट कर रहे हैं। तो हम स्टार्ट जरूर कर देंगे, लेकिन थोड़ी सी लाइबिलिटी बढ़ जाती है, क्योंकि बात ये होती है कि आपके पढ़ाई से ज्यादा आपके क्वेश्चन यही रहते हैं चैट स्क्रीन पर जो लाइव क्लास चलती है कि सर कब आ रही वैकेंसी। तो ध्यान रखिए, अगर आप इंटरेस्टेड हैं कि पढ़ने में वो कोर्स कवर कर लें, उसके बाद वैकेंसी आएगी तो हम बेटर पोजीशन में रहेंगे, तो, तो मैं शुरू भी कर दूं, ज्यादातर लोग राजी भी हैं इसके लिए। अदरवाइज में क्या होगा, यही परेशानी आपको हमेशा तक लगी रहेगी। तो मैं ये सजेस्ट करूंगा कि आप थोड़ा पढ़ते रहिए, जैसे ही मैं यहाँ पर अपने प्लेटफॉर्म पर स्टार्ट हो जाएगा आप एनरोल कर लीजिएगा। You get my point. Air traffic controller के लिए तो शुरू कर दीजिए, क्योंकि उसके लिए समय नहीं बचता, मिलता ही नहीं उस टाइम पे टाइम, और बहुत कुछ चीजें उस समय चल रही होती हैं कि ये सर्टिफिकेट वो सर्टिफिकेट, फॉर्म भरने में दिक्कत, यहाँ दिक्कत वहां दिक्कत, परेशान हो जाएंगे, फिर आपके पास समय नहीं बचेगा पढ़ने का। तो अभी से पढ़ लीजिए, पहली चीज। अब अगली चीज देखते हैं हम आपको कि जस्ट इन केस मान लीजिए कि आपने कहा कि सर एयर ट्रैफिक कंट्रोलर हो गया, कॉमन कैडर हो गया, आपने जो कुछ बताया चलो हम मान लेते हैं, व्हाट इफ, तो व्हाट इफ वाली जो बात आती है उसके लिए भी हमें सतर्क या सुरक्षित रहना चाहिए, है ना। थोड़ी सुरक्षा लेकर के चलनी चाहिए कि भाई जस्ट इन केस हो जाए अगर ऐसा तब क्या करेंगे। तो इसको देखने के लिए क्या करना है आपको, देखो आप परेशान होने के बजाय अपना फाउंडेशन मजबूत करें, है ना, क्योंकि वैकेंसी तो आनी ही आनी है, ये तो सबको पता है। लेकिन अब क्या करोगे अगर कोई भड़का रहा है बार बार, एक बार नहीं आप उसके जाल में आओगे, दो बार नहीं आओगे, तीन बार नहीं आओगे, चौथी बार मन कहेगा हो सकता भाई सही कह रहा हूं, जैसे कुछ प्लेटफॉर्म कह रहे हैं नहीं आएगी वैकेंसी, अब यही चक्कर रहेगा, अचानक से आ जाएगी, फिर वो राग अलापते हुए एक कोर्स साइड में ले देंगे आपको और फिर अपना भी दुकानदारी करके निकल जाएंगे। ध्यान रहे, समझदारी से फैसले लीजिए अपने। करना क्या है, आपका फाउंडेशन मजबूत। अब देखो नॉन टेक वाला जो पार्ट है ये तो आ रहा है ना आपके एग्जाम में, तो नॉन टेक वाले पार्ट से रिलेटेड जैसे हमने आपको शुरुआत में बताया कि सीजीएल थोड़ा टारगेट कर लीजिए, आप आरआरबी के इतने सारे नोटिफिकेशन है अगर आपने अप्लाई कर रखा ठीक है, अदरवाइज आप चाहें अगर जेई आपको बेटर विकल्प लग रहा है तो जेई में चल जाइए। इसका जो सीबीटी वन होगा ना, सीबीटी वन होगा, ये प्योर नॉन टेक्निकल होगा। टू के लिए आप तब तक हो सकता है एटीसी हो चुका हो तो आपके पास समय मिल जाएगा, उसको पढ़ लीजिएगा, नहीं से मिलेगा कोई बात नहीं, कौन सा बहुत महंगा फॉर्म है। अगली चीज मैं मानता हूं कुछ लोगों के लिए महंगा होगा, ठीक है, लेकिन कहीं कहीं चीजों पे आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा। क्या करोगे अब, महंगाई तो वाकई में है, बजट तो देखा ही होगा आपने इस बार वाला। खैर ये हो गया सीजीएल, ये हो गया आरआरबी। इसके साथ साथ में मैंने आपको एक पीएसयूज की लिस्ट दे रखी है, टेलीग्राम पे एक बार सर्च कर लेना और उन पीएसयूज के लिस्ट में जाकर के एक बार चेक करते रहना। बीच बीच में वैकेंसीज आती रहती हैं, हमेशा आती रहती हैं, चार पोस्ट छह पोस्ट आते रहते हैं, हम उसको या कोई भी उसको हाईलाइट नहीं करता, सरकारी रिजल्ट पे भी नहीं दिखाई देता। तो कोशिश करिए कि उसको खुद से बीच बीच में देखते रहिए, उसके लिए एक्टिव रहिए। दस हजार पंद्रह हजार फॉर्म पड़ते हैं, दस परसेंट लोग फॉर्म एग्जाम देने जाते हैं, एक दो परसेंट ऐसे होते हैं जो जान पाते हैं कि ये रिजल्ट अब आया है, क्योंकि भूल जाते हैं वेबसाइट ही चेक करना ही, क्योंकि भाई छह महीने सात महीने का टाइम लग जाता है उसमें, अब छह सात महीने तक किसको याद रहा, भूल गए, अचानक से एक दिन आया और कहा अगले हफ्ते आपकी डीवी है, आपने ना देखा ना जा पाए। तो कोई भी एग्जाम दीजिए तो उसको रेगुलरली उसके बारे में अपडेट करना। नेक्स्ट चीज, जब भी कोई भी फॉर्म अप्लाई करिएगा तो नोटिफिकेशन जरूर देखिएगा। अभी आपने देखा कि आरआरबी का, एनटीपीसी का है ना, एक सर्कुलर जो है कॉन्फिडेंशियल सर्कुलर आ गई था, लेकिन सर्कुलेट कर रहा है, हमने भी डाल रखा है उधर, कई लोगों ने उस पर वीडियोस वगैरह डाले हैं, तो उस वहां पे भी नॉन टेक्निकल पार्ट है, तो आप उसको भी ट्राई कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि देखो आप कितना भी श्योर रहिए एटीसी के लिए, कॉमन कैडर के लिए, लेकिन there is a luck factor, कोई भी एग्जाम हो there is a ten percent of luck factor. आप पढ़ाई कर लोगे, अपना शिफ्ट तो नहीं डिसाइड कर पाओगे ना, और जिस शिफ्ट में आपकी अगर मान लीजिए पड़ी एग्जाम और उसका नॉर्मलाइजेशन थोड़ा गड़बड़ हो गया, उस दिन खुदा ना खास्ता थोड़ा बहुत आगे पीछे हो गया, है ना, चांसेस रहते हैं, there is a risk factor. तो इसको सेफ्टी बनाने के लिए आपको डाइवर्सिफाई करना पड़ता है, लेकिन डाइवर्सिफाई ऐसे मत कर दिए कि एकदम एग्जैक्ट अपोजिट कि आप गेट तैयारी कर रहे हो। गेट एक अलग दुनिया है और <laughs> एटीसी एक अलग दुनिया है, नहीं कर पाएंगे साथ में लेके, नहीं चल पाएंगे। तो कोशिश करिए डाइवर्सिफिकेशन इस तरीके से करिए कि आपको बहुत ज्यादा दिक्कत ना हो, बहुत आराम से आप उसको मैनेज कर पाए। जैसे नॉन टेक्निकल पार्ट इसमें आता ही आता है, तो नॉन टेक्निकल पार्ट पे ज्यादा फोकस कर सकते हैं। अभी आप चाहें तो जो टेक्निकल वाला पार्ट है, टेक्निकल वाले पार्ट पे बस दो ही घंटे कर दे दें डेली का, टू आवर्स अगर रेगुलर दे देंगे तो आप पाएंगे कि सब कवर हो जाता है, कोई बहुत ज्यादा परेशानी वाली बात नहीं है। दो घंटे रेगुलर, जहां पे आप जिन्हें ज्वाइन कर रखा वहीं से स्टार्ट कर दीजिए। समय मिलेगा पिछला पढ़ लीजिएगा, नहीं समय मिलेगा तो हम तो आएंगे ही, हम तो रोटेशन में चल ही रहे हैं। ठीक है, पॉइंट। समय हमारे पास नहीं मिल पाता कि हम बार बार यूट्यूब पे आ पाएं या रेगुलरली अपडेट दे पाएं, हालांकि नुकसान उसका बहुत होता है ना आने का, लेकिन फिर भी नहीं आ पाते। चाहते हम भी चाहते हैं कि डेली आए, डेली चिल्लाएं, संभव नहीं हो पाता। और इस चीज को आप समझते हैं बखूबी, क्योंकि बहुत सारा मेहनत करना पड़ता है किसी कोर्स को चलाने के चक्कर में, दस जगह मेहनत करनी पड़ती है सो that कि वहां से कुछ खर्चे आए और हम इसमें इन्वेस्ट कर पाए। छोटा छोटा बहुत छोटा सा प्लेटफॉर्म है, जितने लोग भी विजिट किए होंगे और जितने क्वालिफाइड रहे उसमें से भी काफी बच्चे इस बार मिले हैं, तो हमें लगता है कि आप लोग भी अच्छे समझे होंगे हमारी परिस्थितियों को। तो that means ये है इन नटसेल, एक छोटा सा एनालिसिस करिए अपने आप का कि कहां पे आप लाई कर रहे हैं, आपका स्किल, आपका क्वालिफिकेशन कहां तक मैच कर रहा है, है ना। चाहे तो आप AAI का टूल का हेल्प ले सकते हैं, चाहे तो किसी सीनियर से काउंसलिंग ले सकते हैं, चाहे तो कोशिश करें CAREER WAVE पे एक मैसेज ड्रॉप कर दें जो हमारा वाला नंबर है, तो उससे क्या होगा कि जब भी समय पाएंगे हो सकता है हम कनेक्ट कर ले जाएं। थोड़ा समय की मुश्किल रहती है कि हम बैच वाले बच्चों से नहीं बात कर पाते, कई बच्चे आते हैं बहुत भयानक भयानक कमेंट डाल देते हैं यूट्यूब पे कि बताइए फोन नहीं उठाए, इतने दिन से मैं परेशान हूँ। समस्या वो नहीं, समस्या यह है कि हम भी परेशान हो जाते हैं, नहीं बात कर पाते, कभी कभी हो जाता है ऐसा, लेकिन किसी किसी मंथ में ऐसा ज्यादा लोड रहता है। अदरवाइज जैसे एक बैच कंप्लीट हुआ तो थोड़ा सा रिलैक्स हो जाता है बीच में, तो हम जरूर बात करने की कोशिश करते हैं। परेशान नहीं होना है, कूल एंड काम होकर के अपने सेहत का ध्यान रखते हुए, मेंटल कंडीशन का ध्यान रखते हुए बढ़ते रहना है। तो ATC ऑफ कोर्स आने वाली है, कॉमन कैडर दूसरे नाम से होकर के, लेकिन आने वाली है, ऑफ कोर्स है, चांस है, पूरा हंड्रेड परसेंट श्योर लग रहा है कि आना ही है। Do get my point? तो आप ऐसा मत करिए कि बस ऐसे छोड़ दिया, थोड़ी सी आप कोशिश करे रहिए, क्या जाएगा आपका नुकसान होगा। दो तीन महीने में अगर आप सिलेबस कवर करके बैठे रहेंगे तो व्हेनेवर द VACANCY कम्स, आप इस किसी बैच में मारे हो मान लीजिए, तो आपका एक्सेस रहेगा उस टाइम पे, यानी एग्जाम तक तो एक्सेस रहेगा ही। हम लोग वहीं से रिवीजन स्टार्ट करेंगे, आप एक बेहतर पोजीशन में होंगे, फटाफट से पढ़ाई किया, एकदम कॉन्फिडेंस में गए। आपको बता दें कि ज्यादातर बच्चे जो डिस्क्वालीफाई होते हैं तो चार छह नंबर से, उनका मेन रीजन ये नहीं होता कि पढ़ाई नहीं है, मेन रीजन होता है स्ट्रेस नहीं हैंडल कर पाए, टाइम नहीं हैंडल कर पाए, क्योंकि बहुत जल्दबाजी में है ना, एक महीने के अंदर सारी तैयारी कर डाले हैं, तो जल्दबाजी के चक्कर में वो मात खा जाते हैं। तो ये गलती आपसे ना हो, थोड़ा सा आप कॉन्फिडेंट स्टेट में रहें, इसके लिए आपको तय मेहनत करनी होगी। So that was all for today, wish you all the best. और कोशिश करिए कि जो भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में जरूर ड्रॉप कर दीजिए। हंसते रहिएगा, मुस्कुराते रहिएगा, आसपास के लोगों का भी ख्याल रखिएगा, अपना भी ख्याल रखिएगा, और हो सके तो CAREER WAVE as a family इसका भी ख्याल रखिएगा। Okay, do check out our channel and the comment sections. अगर कहीं भी कुछ भी आपको लगे नोटिसेबल या जो अपडेट के लायक लगे, आप हमें जरूर इन्फॉर्म करें। अपने ग्रुप में भी एक्टिवेट रहें, अगर आप बैच में हैं तो अपने बैच कम्युनिटी में भी एक्टिव रहें। जब भी कहीं नॉनसेंस या कुछ भी ऐसा दिखे तो कोशिश करें कि उसको खुद से हैंडल करके प्रयास करें कि एकदम हम्बल एनवायरनमेंट बना रहे, हम आमतौर पर रहता भी है। और जहां भी अगर आपको लगे कि हमें अपडेट करना चाहिए आप अपडेट कर दें, क्योंकि मैं समय नहीं पाता हूं कि हर समय पूरा देख पाऊं, तो कभी-कभी एक आध दो इधर उधर के तत्व पता नहीं कैसे जुड़ जाते हैं प्राइवेट कम्युनिटी में, तो उसको थोड़ा सा टैकल करने की कोशिश करें। हालांकि आमतौर पर ऐसा बहुत कम होता है। So thank you guys for joining this session, wish you all the best and hope it the video have been informative to you. बस इतना ध्यान रखना कि वैकेंसी जल्द आएगी, तो उसको लेकर परेशान नहीं होना, कंटिन्यू स्टेप बाय स्टेप चलते रहना है। Wish you all the best, bye bye.